आदाब दोस्तों, पूर्व मुख्यमंत्री, राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष और कांग्रेस के दिग्गज Ghulam Nabi azad आजकल अपने क्षेत्र उधमपुर डोडा में हैं और इस इलाके में इसलिए हैं क्योंकि वो कांग्रेस के उधमपुर डोडा लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी से जो प्रत्याशी हैं विक्रमादित्य सिंह, उनके लिए चुनावी जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं, उनके लिए वोट मांग रहे हैं। Ghulam Nabi azad, जाहिर सी बात है, पिछले पाँच साल भारतीय जनता पार्टी के एमपी डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो पावरफुल एमओएस पीएमओ हैं, उनके बारे में बता रहे हैं कि क्या कुछ उन्होंने नहीं किया। भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसीज़ पर भी बात कर रहे हैं और इस इलाके की बैकवर्डनेस को भी लोगों के साथ साझा कर रहे हैं। ये तमाम काम Ghulam Nabi azad कर रहे हैं। मगर TSl के माध्यम से जहां हम भारतीय जनता पार्टी के डोडा उधमपुर क्षेत्र से एमपी डॉक्टर जितेंद्र सिंह के बारे में जो लोगों से हमारी बात बातचीत हुई, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि डॉक्टर साहब ने इस क्षेत्र में जो development के काम, बड़े-बड़े development के काम थे, वो नहीं कराए और अगर कुछ हुआ भी तो बिल्कुल आखिरी कुछ महीनों में हुआ। कहीं पे फाउंडेशन स्टोन लग गया, लेकिन वो रोड्स, वो ब्रिजेस, वो टनल जो बनने थे वो नहीं बने। हाँ, सैंक्शन ये हुआ, सैंक्शन वो हुआ, लेकिन बना कुछ नहीं। development के नाम पर इस क्षेत्र में जितना कुछ होना चाहिए था उतना कुछ नहीं हुआ। बैकवर्डनेस अभी भी इस क्षेत्र की एक सच्चाई है। वहीं पर TSl आपको कुछ वीडियोस दिखाएगा और ध्यान से इन वीडियोस को देखिएगा और इन वीडियोस को देखने के बाद TSl आपको ये बताएगा कि Ghulam Nabi azad 46 साल से दिल्ली में हैं और 46 साल से दिल्ली में कांग्रेस के एक पावरफुल नेता माने जाते हैं। 46 साल से दिल्ली में होने के बावजूद उनके क्षेत्र को 2008 में रंगराजन कमेटी की रिपोर्ट में भारत का दूसरा बड़ा बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट बोला गया। और जब मैं 2008 की बात कर रहा हूं तो ठीक 2008 में Ghulam Nabi azad मुख्यमंत्री की कुर्सी से Jammu Kashmir में नीचे उतरे थे और उससे पहले वो केंद्र में मंत्री थे। 1996 से 2002 तक राज्यसभा के मेंबर थे। 2002 से 2005 तक जब वो Jammu Kashmir में मुख्यमंत्री बनकर आए, law and parliamentary affairs minister थे। 2009 से लेकर 2014 तक केंद्र में health and family welfare minister रहे। लेकिन 46 साल दिल्ली में रहने के बावजूद, कांग्रेस के सबसे ताकतवर नेता होने के बावजूद, जरा Ghulam Nabi azad के इलाके का हाल देखिए, उनकी अपनी, उनके अपने घर भलेसा का हाल देखिए, गंदोह का हाल देखिए, बोंजवा का हाल देखिए, डोडा का हाल देखिए, किश्तवाड़ का हाल देखिए। भद्रवाह में थोड़ी बहुत development नज़र आती है, लेकिन भद्रवाह के दूर दराज इलाकों में जाइए तो आपको सच्चाई मालूम पड़ती है। गुर्बत का आलम देखिए, वीडियोस देखिए और उसके बाद जरा कोशिश करेंगे कि पूर्व मुख्यमंत्री से हम भी ये पूछें कि पाँच साल का हिसाब तो आप मांग सकते हैं, लेकिन आपसे इकतालीस साल का हिसाब क्यों न मांगा जाए।
देख लिया आपने, कहीं सड़कें नहीं हैं। सच्चाई ये है कि डोडा को मेडिकल कॉलेज मिला, वो मेडिकल कॉलेज भी यूपीए ने उस समय डिस्ट्रिक्ट डोडा को दिया जब यूपीए के बिल्कुल आखिरी दिन चल रहे थे, जब केंद्र में वो वापस नहीं आ रहे, ये खबर उन तक पहुंच चुकी थी। सवाल यहां पर यह है, 46 साल से Ghulam Nabi azad दिल्ली में हैं, लेकिन तीन डिस्ट्रिक्टों पर मुश्तमिल इतने बड़े इलाके में एक यूनिवर्सिटी नहीं है। यूनिवर्सिटी के नाम पे एक कैंपस है, एक किश्तवाड़ में है, एक भद्रवाह में है और एक डोडा में भी कैंपस खोला गया, लेकिन उसका नामो निशान नहीं। कॉलेजों की सूरत हाल आपको मालूम है। इस पूरे इलाके में एक वेल इक्विप्ड हॉस्पिटल नहीं है, इस पूरे इलाके में एक वेल इक्विप्ड ट्रॉमा सेंटर नहीं है। इस पूरे इलाके में आज भी अगर गायनी का कोई पेशेंट क्रिटिकल हो जाए तो उसकी किस्मत है कि वो Jammu तक जिंदा पहुंचे तो जाके उसका Jammu के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में इलाज होगा, वरना आप जानते हैं कि क्या होता है। इस पूरे इलाके में आज भी बिजली का क्राइसिस रहता है। इस पूरे इलाके में आज भी अलग-अलग गांव की तरफ सड़कें गई तो ज़रूर हैं, और आपको जानकर हैरानी होगी कि एशियन development बैंक से लोन लिए गए, करोड़ों रुपया लोन, लोन, लोन लिया गया, उन लोनों से ये सड़कें, सड़कों की तामीर की गई, लेकिन आज इन सड़कों की हालत क्या है वो आप बखूबी जानते हैं। आप पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट से इन सड़कों के बारे में पूछें तो उनका जवाब अजीब व गरीब और हैरान करने वाला होता है। इस इलाके में बर्फ़ होती है, हम क्या करें? इस इलाके में बारिश ज़्यादा होती है, हम क्या करें? तो चेरापूंजी में क्या होता होगा, यूएस में क्या होता होगा, इंग्लैंड में क्या होता होगा, उत्तराखंड में क्या होता होगा? अगर ये पैमाने आपके हैं, फिर तो जहाँ बारिश ज़्यादा होती है वहाँ सड़क बनाने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ बर्फ़ ज़्यादा होती है वहाँ सड़क बनाने की ज़रूरत नहीं है।
ये सब कुछ इस इलाके की सच्चाई है। इस इलाके की ये भी सच्चाई है कि अनएम्प्लॉयमेंट का रेट देखिए तो अनएम्प्लॉयमेंट के रेट के मामले में भी ये इलाका सबसे ऊपर है। इस इलाके में गुर्बत देखिए, इफलास देखिए तो इस इलाके की गुर्बत और इफलास इस मुल्क में इस इलाके को नंबर दो पर रखती है। आप इस किश्तवाड़ का हॉस्पिटल देखें, आप भद्रवाह का हॉस्पिटल देखें, आप डोडा का डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल देखें, तीनों जगह आप इन अस्पतालों में जाएँ, आप इन अस्पतालों के अंदर का हाल देखें। देखें किन जगहों पर का तयन किया गया इन अस्पतालों को बनाने के लिए। आप डोडा के कंजेशन को देखें, आप किश्तवाड़ के दूर दराज इलाकों में इस वक्त भी रोड नहीं है। और Ghulam Nabi azad छितालीस साल से कांग्रेस के दिग्गज नेताओं में से माने जाते हैं। और आपको ये भी मालूम होगा कि इस इलाके से डोडा से कांग्रेस के एमएलए 12 साल तक कांग्रेस के एमएलए रहे। इंदरवाल, उसके बाद भद्रवा, रामबन और बानीहाल, पाँचों कॉन्स्टिट्यूंसियों से कांग्रेस के एमएलए। गुलाम मोहम्मद सरूरी मंत्री रहे, कैबिनेट के भी मंत्री रहे, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट उनके पास था। अब्दुल मजीद वानी कैबिनेट के कैबिनेट मिनिस्टर रहे, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट उनके पास था। विकार रसूल पावर मिनिस्टर रहे, एमओएस पावर थे, फुल फ्लेज पावर मंत्रालय उनके पास नहीं था, लेकिन डोडा की जो दो दिग्गज हैं, इन दोनों दिग्गजों के पास कैबिनेट मंत्रालय था और दोनों Ghulam Nabi azad के करीबी माने जाते हैं। और Ghulam Nabi azad के कहने पर इनको इनके इलाकों में वोट मिला। और आज भी ये सच्चाई है, लोग कहते हैं कि Ghulam Nabi azad किसी भी कैंडिडेट के लिए जब अपने इलाके में वोट मांगने जाते हैं तो लोग उनके कहने पर उस कैंडिडेट को वोट देते हैं। लेकिन क्या आपको ये बात हैरान नहीं करती कि जहाँ हम डॉक्टर जितेंद्र सिंह से पाँच साल का हिसाब मांगते हैं, वहीं आपको नहीं लगता कि इकतालीस साल का हिसाब Ghulam Nabi azad से भी मांग, मांगा जाना चाहिए? वहीं क्या आपको नहीं लगता Ghulam Nabi azad से पूछा जाना चाहिए कि चिल्ली भलेसा के लिए आज अगर मेटल्ड रोड नहीं है, क्यों नहीं है? क्या आपको नहीं लग, लग, लगता कि उनसे पूछा जाना चाहिए कि अगर आज गंदोह के रोड में प्रॉब्लम है तो क्यों है? क्या आपको नहीं लगता कि डोडा भरत रोड के ऊपर जो प्रॉब्लम है उसके बारे में उनसे नहीं पूछा जाना चाहिए? डोडा घट रोड ब्रिज बना हुआ है, अप्रोच कहीं नहीं है, उसका हिसाब उनसे पूछा जाना चाहिए। भद्रवाह के इंटीरियर एरियाज में रोड सड़कों का क्या हाल है वो आपको मुझसे बेहतर मालूम है। क्या आपको नहीं लगता कि इकतालीस साल में ये सब कुछ बन जाना चाहिए था? क्या पिछले छितालीस साल में क्या आपको नहीं लगता कि डोडा में यूनिवर्सिटी कैंपस बन, तैयार होकर तैयार हो जाना चाहिए था? क्या आपको नहीं लगता कि डोडा में, डोडा इतना बड़ा इलाका है, ये इलाका एक एयरपोर्ट डिजर्व करता है, एक एयरपोर्ट इस इलाके में होना चाहिए था?
ये तमाम चीज़ें अगर इस इलाके में नहीं हुई हैं, और भी कई पैरामीटर्स हैं जो मैं गिनवा सकता हूँ। सबसे बड़ा पैरामीटर बटोत से लेकर आपका डोडा तक रोड, बटोत से आपका पुलडोडा तक रोड, और उसके बाद जो आपका डोडा से किश्तवाड़ तक रोड स्ट्रेच है, छितालीस साल में ये रोड नहीं बन सका। छितालीस साल से इस रोड का कुछ नहीं हुआ। ढाई साल Ghulam Nabi azad खुद Jammu Kashmir के मुख्यमंत्री थे, ढाई साल मुख्यमंत्री रहे। ढाई साल उनके मुख्यमंत्री रहने के बावजूद सुध महादेव से जो एक टनल बनना था वो टनल नहीं बना। ये तमाम वो काम हैं और कई और काम हैं जिनको मैं लिस्ट कर सकता हूं। सवाल ये है कि जब इस बार आप लोकसभा के चुनाव में वोट दें तो पाँच साल का हिसाब डॉक्टर जितेंद्र सिंह से मांगना लाजमी है, लेकिन साथ में ही इकतालीस साल का हिसाब Ghulam Nabi azad से मांगना भी ज़रूरी है, तभी इंसाफ होगा।